समझाऊं कितने बार तू।
जो मम्मी पापा की प्रिंसेस है और आप सभी के दिलों की धड़कन है, जो अपने नाम और किरदार से घर घर में जानी जाती हैं। नाम उनका deepika है और आप उन्हें प्यार से दीपू कहकर बुलाते हैं। आज की इस वीडियो में ब्यूटीफुल नेचर वाली आप सबकी फेवरेट deepika singh की लाइफ स्टोरी के बारे में जानें। अगर आपको इनके बारे में पूरी जानकारी चाहिए तो वीडियो के एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जब भी हम कोई ख्वाब देखते हैं कि हमें कुछ करना है, कुछ बनना है, आंखों में सपने लेकर एक शहर से दूसरे शहर आते हैं उस मुकाम को हासिल करने के लिए जो हमने देखा है। ऐसा ही जज्बा लेकर मुंबई पहुंची deepika singh, जो आज जानी मानी हस्ती बन चुकी हैं। इनका जन्म 21 जून उन्नीस सौ चौरासी को राजधानी दिल्ली में हुआ था। deepika ने अपने करियर की शुरुआत diya aur baati hum टीवी सीरियल से की। deepika टीवी की फेमस actress बन चुकी हैं। deepika एक सक्सेसफुल actress और मॉडल बनने का ख्वाब लेकर मुंबई आई थी। deepika ने स्टार्टिंग में काफ़ी स्ट्रगल किया। अपने स्ट्रगल टाइम में deepika कई कई रातों तक बिना खाए ही सो जाती थी, अपने पैसे बचाने के लिए, ताकि वह अपने सपनों को पूरा कर सके। deepika दिल्ली से हैं। इन्होंने लोकल प्राइवेट स्कूल से अपने स्कूलिंग की स्टडी कंप्लीट की। उसके बाद कॉलेज पंजाब टेक्निकल यूनिवर्सिटी से एमबीए बिजनेस से एडमिनिस्ट्रेशन किया। उसके बाद 2011 में इन्होंने टीवी इंडस्ट्री में कदम रखा। कुछ ही actress होती हैं जो इतनी जल्दी कामयाबी के शिखर तक पहुंचती हैं। deepika ने 2011 में sandhya राठी का किरदार निभाया था। diya aur baati hum सीरियल में deepika का यह रोल टीवी पर बहुत ही ज़्यादा सुपर डुपर रहा। 2011 से सितंबर 2016 तक यह सीरियल ऑडियंस ने काफ़ी पसंद किया। पाँच साल तक चले इस सीरियल में deepika ने sandhya के किरदार को बहुत बेहतरीन तरीके से प्ले किया। आज भी ऑडियंस उनके इस रोल को याद करते हैं। लेकिन टीवी शो diya aur baati hum deepika singh और अनस राशिद को जबरदस्त स्टारडम दिलाया था। इस शो के जरिए दोनों की जोड़ी को sandhya और सूरज के रूप में पसंद किया जाता है। इस शो के बाद उनकी फैन फॉलोइंग बढ़ती चली गई। कुछ सूत्रों के अकॉर्डिंग एक बार कुछ ऐसा हुआ था जिस वजह से deepika singh ने अनस राशिद को जोरदार थप्पड़ मारा था। यह किस्सा शो के एक इंटीमेट सीन की शूटिंग के वक्त हुआ है। बताया जाता है शूट के दौरान अनस राशिद प्रोडक्शन टीम द्वारा दी जा रही इंस्ट्रक्शन को मिस कर गए। नतीजा यह हुआ कि जहां उन्हें deepika को कमर में पकड़ना था, उन्होंने सामने की तरफ से पकड़ लिया, जिससे deepika बहुत नाराज हुई और एक जोरदार थप्पड़ जड़ दिया। इसके बाद दोनों के बीच काफी बहस हुई, जिससे deepika ने शो को छोड़ने की धमकी दे दी। फिर क्या था, deepika ने शो को छोड़ दिया। लेकिन उसके बाद deepika 2018 में the real soulmate web series में एक बार फिर नजर आई, बेहतरीन actress के रोल में। 2019 में deepika ने डबल रोल निभाया और साक्षी के रोल में। एक बार फिर deepika अपनी एक्टिंग से अपने फैंस और ऑडियंस के बीच हिट हुई। deepika ने गुम है किसी के प्यार में इस सीरियल का प्रमोशन ips officer sandhya Rathi बन के किया। deepika के फैंस deepika की ब्लैक हेयर और ब्लैक आइज को पसंद करते हैं। deepika मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती हैं। वैसे तो deepika टीवी इंडस्ट्री की जानी मानी actress बन चुकी हैं। ऑडियंस के बीच फेमस हुई deepika ने अच्छी खासी पहचान बना ली है।
अगर इनकी इंस्टाग्राम फॉलोअर की बात करें तो इस समय इनके 3.4 मिलियन फॉलोअर्स हो चुके हैं। लोगों को इनका किरदार इस कदर पसंद आया कि आज भी इनकी फ़ैन फॉलोइंग मिलियंस में है। deepika एक सीरियल के एक एपिसोड के लिए 20 से तीस हज़ार रुपये लेती हैं। नेम, फेम और शोहरत हासिल कर चुकी deepika आज किसी पहचान की मोहताज नहीं है। अगर deepika की family की बात करें तो इनकी family में इनकी मम्मी, इनके पापा और दो भाई बहन हैं। deepika के पापा दिल्ली में कपड़ों का बिजनेस करते हैं। वहीं deepika की माँ एक होम मेकर हैं और साथ ही साथ बुटीक भी चलाती हैं। family के सपोर्ट से और अपनी मेहनत के दम पर इस मुकाम तक पहुंची हैं। deepika ने अपने करियर में डिफरेंट कैटेगरीज में अवार्ड्स भी हासिल किए हैं, जैसे best actress popular, best fresh new face, best on screen couple and best actress in lead role के लिए भी। एक कामयाब actress बनी। अपनी कामयाबी का क्रेडिट उनकी family, उनके हस्बैंड को देती हैं। deepika के हस्बैंड rohit raj goyal हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा फेमस डायरेक्टर हैं। deepika की शादी 2 मई 2014 को हुई। शादी के तीन साल बाद एक बेटे की मां बनी, जिसका नाम सोहम है। deepika अपने करियर में तो सफल है ही, साथ ही परफेक्ट मैरिड लाइफ भी रखती हैं। deepika बहुत ही ज़्यादा फेमस odisi dancer भी हैं। deepika का करियर सफ़र कुछ ऐसा ही रहा और आगे भी ऐसी ही सफलता जारी रहे। लेकिन हाल ही में सोशल मीडिया पर deepika controversy का शिकार हो रही हैं। तूफान में गिरे एक पेड़ के साथ उनकी तस्वीरें वायरल हो रही है। deepika ने शहर में भारी बारिश के बीच प्रिंटेड ड्रेस पहने और उखड़े पेड़ के साथ पोज देते हुए अपनी तस्वीरें पोस्ट की। तस्वीरें उनके हस्बैंड rohit raj goyal ने क्लिक की। वहीं एक पोस्ट में actress पेड़ के सामने डांस करती नजर आई। पोस्ट को कैप्शन दिया गया, बोला था ना जीवन तूफान के गुजरने का इंतजार करने के बारे में नहीं है। फोटोशूट की तस्वीरें सामने आते ही इसके स्क्रीनशॉट सोशल मीडिया पर वायरल हो गए और लोग actress को ट्रोल करते नजर आए। एक यूजर ने कहा, माफ करना, लेकिन चक्रवात के दौरान गिरे हुए पेड़ के साथ पोज देना खतरनाक है। मैंने सुना है कि कई लोग मारे गए। यह रही deepika singh की नॉर्मल लाइफ से सफल actress बनने की कहानी। Thank you for watching this video. Please like, subscribe and comment करके बताइए कि आपको हमारी यह वीडियो कैसी लगी। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।